आज हम बना रहे हैं तवा चिकन चलो बनाते हैं यह है लोगे का तवा और हम इसके उपर तवा चिकन बनाएंगे और मैंने यह लिया है 400 गराम चिकन इसी चिकन से हम तवा चिकन बनाते हैं पहले हम ग्यास चाल करें तवा हमारा गरम हो गया है दो से तीन चमच हम होईल डालें और यह दो मेडियम साइज के मैंने प्यास लिया है हम इस प्यास को भी अच्छे से प्राइ करें हाँ पहले तो मैं थोड़ा जीरा डालूँ है तो कि रुकि रुकि मैं जीरा डालती हूं यह आदा चमच में ने जीरा डाला है अब हम प्यास डालें जीरा अच्छा गरम हो गया क्योंकि हमारा तवा गरम हो गया यह दो मेडियम साइज के अच्छे बड़े प्यास लिये है यह प्यास को भी मैंने अच्छी से कट किया है प्यास को हमको अच्छे गुलावी गुलावी करना है और चिकन को भी हमने इसी में ही पकाना है प्याज हमारे गुलाबी गुलाबी हो गए है अब यह हम इसमें एक इंची का मैंने आद्रक का पीस लिया था और इतने मैंने लसुन लिया है और उसको अच्छे से बारिक चौप कर लिया है इसको भी हम इसमें प्राइ कर लेंगे चलो हमारा अधरक लसन भी फ्राइव हो गया अब हम चिकन डालेंगे चिकन को भी हम प्याज में अच्छे से पताएंगे यह मैंने इस तरह से लंबे-लंबे पीस किया है और यह बोनले से यह मैंने 400 ग्राम चिकन डिया है थोड़ा मैं चिकन में ते तानी के लिए थोड़ा नमस बिदा देंगे बिलकुल पोड़ा डालेंगे फिर बाद में जो मसाले हम डालेंगे उसके बाद हम नमक का शेट करके नमक डालेंगे आई लिए यह राद यह अ दुछ दूब आवण चिकन डालें के बाद मुझे इसा लगा वे तेल इसमे कम है मैं है दो टेबल स्पून आप है। आप हम ये चिकन को पतने के लिए एक प्षर मिनित के लिए छोड़ेंगें पास त्षात मिनित के लिए दृक्षण लगाके इसको रगदेंगें और मैंनि कम पे रख़ा आए। पानी इदर गरम करने के लिए रखा है और दो से तीन चमश मैं इसमें पानी डाला है इसमें पानी डाला है अब इसको मैं ढगाती हूं और पास से साथ मिनिट तक के इसको कम आज़के पर पखने लेते हैं चलो डखकन खोलते हैं चलो हम इसमें सब मसारे हम अपने डालेंगे एक चमश लाल विर्ष डालूंगे पोड़ी हल्दी डालेंगे यह हमारा धनिया पावडर थोड़ा गरम मसाला तो हम इसको भी अच्छे से मिला लेते हैं यह हमारा थोड़ा काला नमक है यह थोड़ा चाट मसाला है थोड़ा थोड़ा ही डालते हैं हम लोग और इसको भी पकने के लिए मैं थोड़ा और पानी डालूंगे अबी भी मैंने दो से थीन टेबल स्पून पानी डाला थे चुप मैं इसको और ड़कन रगा के और पांच मिट तक के पकने देते हैं चुप इसका ड़कन खोलती हूं वाव बहुत बढ़िया कितनी बढ़िया हमारी चिकन बनके तयार हो गई गल भी गई बहुत अच्छे से चलो अब हम इसमें यह हरी वाली प्यास डालेंगे थोड़े हरी प्यास डालेंगे यह हरी पत्ती डालेंगे यह शिमला मिर्च है और यह हमारा टमाटर है चलो अब इन सब को हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसको हम अच्छे से मिक्स करके फिर यह रेडी हो जाएगा और हम प्लेड बनाते हैं चलो यह रेडी हो गया है ग्यास को भी में बन करती हूं और हम अच्छे से प्लेड बनाएंगे आए वह जोड़ा निया बनात्राव एंट तर चीके तवा और हमारा बन करेंड रेडी हो गया है थोड़ा तवा खोटा होने की वज़े से रेड और हम उसको अच्छे तकलिक तो आई लेकिन मैनेज तो अच्छे से कर लिया है चलो हमारी चिकन बन गई है तवा चिकन चलो में ट्राइ करती हूं अच्छी बहुत अच्छी बनी है वाउ बहुत ही बढ़िया आज की एकदम सिंपल और साधी डीश आप भी बनाईए बहुत ही पसंद आएगा और बहुत जल्दी बनने वाली डीश है आप काम कीजिए इसको दम पर रखिये इदर हिला लीजिए उदर कुछ कीजिए यह बहुत ही इसी तरीके से बनने वाली डीश है चलो मिलती हूं अगले वीडियो में एक नहीं रेसिप के साथ तक तक के बाई